हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सभी? आशा है आप सभी बहुत अच्छे होंगे और अच्छे से अपनी पढ़ाई कर रहे होंगे। बच्चों, आज की क्लास में हम पहले पढ़ाए गए सभी स्वर अ अनार से लेकर अहा खाली तक का रिवीजन करेंगे। आपको स्वर पहचानना है और उसका नाम बताना है कि कौन सा स्वर है। ये कौन सा स्वर है? अ। अ बोल के देखिए। अ अ अनार। अ अनार। अ अनार के बाद क्या आता है? आ आ आ आम। आ आम। आम के बाद इ। मेरे साथ बोलिए इ इ इमली। इ इमली। इ इमली के बाद क्या आया ये? ई ई ई ईख। ई ईख। ई ईख के बाद क्या आता है? उ। ये कौन सा स्वर है बच्चों? उ उ उ उल्लू। उ उल्लू। उ उल्लू के बाद ये कौन सा स्वर आया? ऊ। ये कौन सा स्वर है बच्चों? ऊ। ऊ ऊन। ऊ ऊन। ये कौन सा स्वर है? इसे पहचानिए। रि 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 ऋषि। रि ऋषि। रि ऋषि के बाद क्या आता है? ये कौन सा स्वर आया? ए ए ए एड़ी। ए एड़ी। ए एड़ी के बाद क्या आएगा? ये कौन सा स्वर है बच्चों? इसे पहचानिए। ए ए ए ऐनक। ए ऐनक। ए ऐनक के बाद क्या आएगा बताइए? ये क्या आया ए ऐनक के बाद? ओ। ओ मेरे साथ बोलिए। ओ ओखली। ओ ओखली। ओ ओखली के बाद ये कौन सा स्वर आया? औ। जब हम औ औरत लिखते हैं तो इसमें आप देख सकते हैं यहाँ पर दो मात्राएं लगी हैं। ये है औ। औ औरत। औ औरत।
ये कौन सा स्वर आया बच्चों? अंग। अंग। मेरे साथ बोलिए। अंग। अंग, अंगूर। अंग, अंगूर। अंग अंगूर के बाद क्या आया? ये कौन सा स्वर है? आहा। कौन सा स्वर है बच्चों ये? आहा। आहा। आहा खाली होता है। आहा से कोई भी शब्द नहीं बनता है। आहा से कुछ नहीं, यह है खाली। बच्चों मिलकर बजाओ ताली। बच्चों, आपको अ से लेकर आहा तक का अच्छे से अभ्यास करना है, ठीक है? आज के लिए बस इतना ही। धन्यवाद।